अमिर्पूर के एंजियू बबन परिसर में परदेश तक्नीकी करमचारी संग की बैटर का आयोजिन किया गया जिसमें परदेश नयोजक सुनील शर्मानाय शिरकत के इस अफसर पर तक्नीकी करमचारी के हो रहे है शोशन के खिलाब आवाज उठाई गई और सरकार से मांग की पर तक्नीकी करमचारी के रिकत पड़े पदों को जल्द वरें ताक कि तक्नीकी करमचारी के लिए भी ठोस्त पॉलिसी बनाई चाए क्योंकि पिछले 7-8 सालों से आउट्सोर्स करमचारी काम कर रहे हैं लेकिन सरकार इने बिजली वोर्ड से बाहर का रास्ता दिखाने की उन्होंने कहा कि बिजली वोर्ड में करमचारी की मांगों को सालों से अंदेखा किया जा रहा है जिससे करमचारी पिस रहे हैं सुनील शर्मा ने कहा कि आगामी दिनों में हर जिला के अंदर बैटकों का दौर किया चाएगा और ठोस्त रनिक्ती बनाई चाएगी उन्होंन अगर बोड़ परवंदक वरक और सरकार ने हमारी बातों को नहीं माना तो बहुत ही चल्दी परादकारियों की पैड़ करने के उपरां राचियस तरी एक महां पे रहला हिया जाएगा कुमार उसमें अपनी मांगों को मगनवाने के लिए तकनिकी करमचारी संग तकनिकी करें और इस कुनवे को और बड़ा करें क्यूंकि यह आम का पेड़ लग चुका है इसको हो बहुत फ़र लगे हैं तकनिकी करमचारी संग ने बहुत सिर्मार्डे ओंगें वो इनके मनवाई ए और आगे भी बनवाई जाएगी खात बात एक और बोलना चाहूंगा तकनीकी करमचारी संग के प्लेट फालम के नीचे सिर्ब तकनीकी करमचारी की इमामों को रखा जाता है कोई भी बात मानी जाएगी तो वो तकनीकी करमचारी की मानी जाएगी मीटेंग का उधेश्य यह है कि हमारी कि मेरा मैं सुनील शर्मा तकनीकी करमचारी संका पर देश सें Impfichunician. हुँy थी उस बादके निया गया था, इ सुरह कुछ के वारी के निचिक हुआ का छिम्मन दिया गया था उसना मुझे गया तो मुझे पर्की मेरे जिम्मधानी तह की की गई थी, तो उसलब अब तकनिकी करमचारी के क्या समस्य आ रही है और संगठन कैसे मजबूत होगा और सरकार का और मनेजमेंट का करमचारी के प्रतिक्या धूलमडल रविया है उसके बारे में आज हम ने यहां पर बैटकर की और चर्चा की तो भूसी बाते हो उबरकर आई यहां पर सबसे बड़ी बात उबरकर यह आई कि पूरे विजली वोड में सिर्फ तकनिकी करमचारी का ही शोषण और उतुपीड़न हो रहा है विजली वोड के अंदर जूनियर शावत लगा के टीमेट को तकाली पीशे वाली सरकार ने यह काम किया था लेकर आप वही प्रसा आगे से आगे लगठ निये चाहता है कि जैसे पहले रेगुलर टीमेट रखे जाते थे उजह हिसाब से इनको टीमेट रखा जाए रेगुलर इनको यूनियर शब्रिवा अटा दिया जाए और साथ में मैं सरकार और मेरेजमिंट के एक बात और बताना चाहूंगा यहां से जो यहां बात है क्या हुआ कि इन्होंने एक और सोर्स वारे जो हमारे पास 8-10-10 साल से बंदे काम कर रहे हैं जो सुचारू रूम से भी ली चला रहे हैं लोगों के करोंगी विजली टी करने आट और दस साल का उनको किस्पीरिस है उनको पता कैसे बिजली चलनी है कहां से भी जोड़ना है कि पिछले तीन साल में दोसान में वी इनको को सथाई नीती बना कर विजली बोर्ड में इस में ताकि जो पीछे इनके IPH मनिस्टर जी का एक ब्यान भी आया है तो मेरा कहने का मतलिया है कि इनको किसी कोई एक पॉलिसी मनाई जाए और उस पॉलिसी के दिन इनको बिजली बोर्ड में ही रखा जाए ताकि परदेश के लोग पुबोक्तों को जैसे अच्छी तरीके से बिजली मिल रही है बैसे मिलती रहेगी और काम भी सही तरीके से चला हुआ है तो इन करवचारियों को भी बिजली बोर्ड में ही को नीती बना कर रखा जाए